आइए आज देखते हैं प्रोबेबिलिटी का part three previous year question के रूप में, जो बीएसईबी में पूछा जाता है ट्वेल्थ बोर्ड में, बिहार इंटरमीडिएट में ट्वेल्थ बोर्ड में। इसका ऑलरेडी दो लेक्चर हम बना चुके हैं, दो पार्ट, जिसमें दस क्वेश्चन बताया गया है प्रोबेबिलिटी का। क्वेश्चन नंबर इलेवन से देखते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कर दीजिए और दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं आज का सेशन क्वेश्चन नंबर ग्यारह से। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए आपके सामने है। If probability of A is equals to three upon eight, probability of B is equals to one upon three and probability of A intersection B is equals to one upon four, then probability of not happening the event A and not happening the event B, जिसको लिखते हैं probability of A dash intersection B dash. ये 2012 और 13 दो बार पूछा है। सवाल बेहतरीन है, शॉर्ट क्वेश्चन में पूछे जाने की संभावना है इस बार, इसलिए इसको मन से देखिएगा। सबसे पहले तो आप ये समझिए कि probability of A dash intersection B dash का मतलब क्या हुआ। Probability of A dash intersection B dash का मतलब हुआ कि न तो ए हो और ना ही बी हो। इसका मतलब ये हुआ कि ए यूनियन बी का डैश हो गया। P A dash intersection B dash, logically समझिए, ए डैश मतलब ए नहीं हो, बी डैश मतलब बी भी नहीं हो, साथ ही दोनों नहीं हो। A dash intersection B dash मतलब न तो ए हो और ना ही बी हो। इसका मतलब ए और बी के होने की प्रोबेबिलिटी को लिखते हैं ए यूनियन बी, यानी ए यूनियन बी नहीं हो। इसका मतलब ये हुआ probability of A dash intersection B dash बराबर होगा probability of A union B का डैश, और probability of A union B का डैश का मतलब क्या हो जाएगा, one minus probability of A union B, one minus probability of A union B. अब probability of A union B क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला हो जाएगा ए की प्रोबेबिलिटी जोड़ बी की probability minus A intersection B की प्रोबेबिलिटी। अब इसमें तीन अननोन दिया हुआ है, ए का प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है थ्री अपॉन एट, आप बैक करके देख सकते हैं। ए की प्रोबेबिलिटी है थ्री अपॉन एट, बी की प्रोबेबिलिटी है वन अपॉन थ्री और ए इंटरसेक्शन बी की प्रोबेबिलिटी है वन अपॉन फोर। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो एट थ्री फोर का एलसीएम हो जाएगा कितना, फोर एट का हो जाएगा एट और थ्री का ट्वेंटी फोर, तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और थ्री थ्री जा नाइन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, नाइन और एट सेवेंटीन में से सिक्स गया इलेवन अपॉन ट्वेंटी फोर। ये किसका वैल्यू मिल गया, ए यूनियन बी का प्रोबेबिलिटी। अब हमको निकालना है ए यूनियन बी नहीं होनी चाहिए, यानी probability of A dash intersection B dash, यानी पी ए यूनियन बी का डैश मतलब one minus probability of A intersection B, तो ये हो जाएगा one minus A intersection B की प्रोबेबिलिटी अभी निकाले हम लोग इलेवन बाई ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर माइनस इलेवन यानी कितना हो गया थर्टीन बाई ट्वेंटी फोर, ये आपका आंसर हो गया। आप ऑप्शन इसका देख लीजिए, थर्टीन बाई ट्वेंटी फोर कहाँ है भाई, तो ऑप्शन ए है। बहुत ही बेहतरीन सवाल, उम्मीद करते हैं कि आप इस सवाल को कंसेप्चुअल सीख गए होंगे, क्या-क्या कंसेप्ट यूज हुआ, क्या-क्या फॉर्मूला यूज हुआ, ये सब एक बार फिर से आप अपने जब बनाइएगा इस सवाल को तो फिर समझ में आएगा, और जहां कहीं दिक्कत होगा तो फिर से वीडियो को पॉज कर कर करके उसको लिख लीजिएगा। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। हाँ, लाइक करना न भूलें और शेयर जरूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो पहुंचे, उनको लगे कि हाँ कहीं पर तो पूरा अच्छे से डिटेल से ऑब्जेक्टिव का सॉल्यूशन मिल रहा है या थ्योरी भी बहुत अच्छे तरीके से मिल रहा है। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। Question number twelve, question number twelve देखिए, कह रहा है कि if probability of A is equals to three upon eight, probability of B is equals to one upon two and probability of A intersection B is equals to one upon four, then P A dash upon B dash बराबर क्या होगा। ये सवाल पूछा गया है 2013। देखिए इसका डिटेल सॉल्यूशन। पहले आप समझिए कि पी ए बटा बी को हम लोग कहते हैं कंडीशनल प्रोबेबिलिटी। पी ए बटा बी मतलब हो गया ए की प्रोबेबिलिटी जब बी ऑलरेडी हो चुका हो, यानी बी के हो जाने पर ए की प्रोबेबिलिटी को पी ए बटा बी लिखते हैं, और इनका फॉर्मूला होगा probability of A intersection B divided by probability of B. जो पहले हो चुका है उसका प्रोबेबिलिटी डिनोमिनेटर में आपको फाइंड करना है P A dash upon B dash, तो probability of A dash upon B dash बराबर क्या हो जाएगा? Probability of A dash intersection B dash divided by probability of B dash. ये बात ध्यान दीजिए, probability of A dash upon B dash बराबर होगा probability of A dash intersection B dash divided by B dash की प्रोबेबिलिटी, क्योंकि ये कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है, पी ए बटा बी। अब आपका काम हो गया P A dash intersection B dash निकालना। तो P A dash intersection B dash कैसे निकलेगा? P A dash intersection B dash अभी बताए थे कि P A dash intersection B dash बराबर होता है probability of A union B का डैश, मतलब one minus probability of A union B. अब हम निकाल लेते हैं पहले probability of A union B. तो probability of A union B का फॉर्मूला क्या होगा? Probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. ये इतना ज्यादा फॉर्मूला यूज होता है, पूछिए मत, एकदम जुबान पे रहना चाहिए। इस फॉर्मूला को हमेशा ध्यान में रखिएगा। अब देखिए सब का वैल्यू आपको डेटा दिया हुआ है, पी ए का वैल्यू दिया हुआ है, याद कीजिए थ्री अपॉन एट, बी है वन बाई टू और ए इंटरसेक्शन बी है वन अपॉन फोर। याद रखिए हमको जरूरत पड़ेगा। तो पी ए यूनियन बी बराबर क्या हो गया? पी ए का वैल्यू कितना था? थ्री बाई एट। बी का प्रोबेबिलिटी क्या था बताइए तो? बी का प्रोबेबिलिटी था वन बाई टू और ए इंटरसेक्शन बी की प्रोबेबिलिटी थी वन बाई फोर। अब एट टू और फोर का एलसीएम हो जाएगा आपका एट, तो ये हो जाएगा थ्री, टू फोर जा एट, फोर टू जा एट, तो चार और तीन सात में से दो गया पाँच बटा आठ हो गया। ये क्या मिल गया? P A union B, P A union B. तो हमको निकालना था probability of A dash intersection B dash. इसका मतलब क्या हो जाएगा? One minus probability of A union B, यानी one minus five upon eight. तो ये कैलकुलेट कीजिएगा तो मिलेगा थ्री अपॉन एट। लेकिन सवाल तो हमको कुछ और निकालना था, निकालना था probability of A dash upon B dash, यानी बी डैश हो गया है तब ए डैश की प्रोबेबिलिटी, यानी ये कितना हो जाएगा भाई, इसका वैल्यू हो जाएगा probability of A dash intersection B dash divided by probability of B dash. अब अभी आपको मिल गया probability of A dash intersection B dash का वैल्यू क्या मिल गया था भाई, ये वैल्यू मिल गया था आपको three upon eight, three upon eight. और पी बी डैश का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वन माइनस बी की प्रोबेबिलिटी, और बी की प्रोबेबिलिटी कितनी थी, ये थी वन बाई टू, तो one minus one by two यानी वन बाई टू। तो हम निकाल देते हैं, therefore probability of A dash upon B dash. इतना बार बोल देंगे फॉर्मूला कि आप ढंग से देख लिए, एक सवाल भी देखिएगा तो आपको दो तीन फॉर्मूला याद हो जाएगा। Probability of A dash intersection B dash बटा प्रोबेबिलिटी ऑफ बी डैश, यानी three by eight upon one upon two. और इसको फर्दर एक्सपेंड कीजिए तो ये हो जाएगा three upon eight into two by one, two four जा एट, आंसर हो गया थ्री अपॉन फोर, जो ऑप्शन था आपका ए। आप पीछे जाकर चेक कर लीजिएगा। I hope आप सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कीजिए और दोस्तों में से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए फिलहाल अगले सवाल की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में चलते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो चुका था, थर्टीन को देखिए। थर्टीन नंबर प्रॉब्लम है, the chance of getting a doublet with two dice is two upon three, one upon six, five upon six, five upon thirty six. ये पूछा गया आपको दो हज़ार नौ में। जरा एक मिनट जल्दी से आप सवाल बनाइए, हम आपका वेट करते हैं, फिर हम आपको बताएंगे। ये जनरल प्रोबेबिलिटी का केस है। दो पासा को एक साथ फेंका गया है तो सैंपल स्पेस क्या हो जाएगा, one one, one two, one three, one four, one five, one six, two one, two two, two three, two four, two five, two six, three one, three two, three three, three four, three five, three six. बोलो तो बेटा आगे क्या होगा, Four one, four two, four three, four five, four six. और बोलो five one, five two, five three, five four, five five, five six और six one, six two, six three, six four, six five, six six, last में होगा सिक्स सिक्स, यानी नंबर ऑफ सैंपल स्पेस बराबर होगा थर्टी सिक्स। और इवेंट क्या होता है? इवेंट होता है जो सवाल कह रहा है। सवाल कह रहा है गेटिंग अ डबलेट। डबलेट मतलब हुआ दोनों पासों का अंक समान हो जाए। तो दोनों पासों का अंक समान हो जाए मतलब one one, two two, three three, four four, five five और फिर सिक्स सिक्स, यानी एन ई बराबर हो जाएगा six. N E is equals to हो जाएगा सिक्स। और प्रोबेबिलिटी क्या होता है? तो इन दोनों का रेशियो एन ई बटा एन एस, प्रोबेबिलिटी बराबर होता है एन ई बटा एन एस, यानी सिक्स अपॉन थर्टी सिक्स, यानी वन अपॉन सिक्स। तो आंसर हो जाएगा आपका one upon six, option B. ये जनरल प्रोबेबिलिटी है। इस टाइप के सवाल आजकल सब जगह पूछे गए हैं, जाने लगे हैं। रेलवे, बैंकिंग, टीचर सब में पूछे जाने लगे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में चलते हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए, ये एनसीईआरटी के बुक का ऑब्जेक्टिव है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के तौर पर if probability of A is equals to one upon two, probability of B is equals to zero, then probability of A upon B क्या होगा? ये दो बार आपको पूछा गया है, जरा ध्यान दीजिएगा। दो हज़ार बीस में भी पूछा है, दो हज़ार बाईस में भी पूछा है। कंसेप्चुअल सवाल है, ध्यान दीजिएगा। देखिए ए की प्रोबेबिलिटी वन बाई टू है और बी की प्रोबेबिलिटी जीरो है, तो कह रहा है पी ए बटा बी, तो आपको याद होना चाहिए पी ए बटा बी अभी हम बताए हैं इसी लेक्चर में पहले सवाल में। पी ए बटा बी का मतलब हुआ ए की प्रोबेबिलिटी जब बी हो चुका हो, यानी probability of A intersection B upon probability of B, और प्रोबेबिलिटी ऑफ बी दिया हुआ है जीरो, तो न्यूमरेटर में क्या है इससे हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर डिनोमिनेटर में जीरो है तो इसको बोलते हैं अनडिफाइंड, क्योंकि रेशनल नंबर में डिनोमिनेटर जीरो नहीं होता है।
रेशनल नंबर का मतलब ही होता है a number of the form P upon Q where P and Q are integers but Q is not equals to zero, Q zero के बराबर नहीं हो। तो इसका मतलब आंसर हो गया इसका नॉट डिफाइंड। बड़ी आसान सवाल था, कंसेप्चुअल है, बस ध्यान देना है कि पी ए अपॉन बी का फॉर्मूला क्या होगा। तो पी ए अपॉन बी का फॉर्मूला होगा probability of A intersection B upon probability of B. चूंकि प्रोबेबिलिटी ऑफ बी जीरो है, इसका मतलब डिनोमिनेटर का क्वांटिटी जीरो हो गया। तो जब डिनोमिनेटर का क्वांटिटी जीरो हो गया तो इसका मतलब ही हुआ कि अनडिफाइंड हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, ये रिपीटेड प्रॉब्लम हो गया। अब रिपीटेड प्रॉब्लम को छोड़ देंगे, आप लोग देखिएगा, खुद से बनाइएगा। ये रिपीटेड प्रॉब्लम है। <clears throat> पी ए दिया हुआ है, पी बी दिया हुआ है, पी ए यूनियन बी दिया हुआ है, निकालना है P A intersection B, simple सा बात हो जाएगा। पी ए यूनियन बी बराबर P A plus P B minus P A intersection B. बस कैलकुलेट करना आप सीखिए, इंटरेस्ट आ जाएगा। पी ए यूनियन बी हो गया seven upon eleven, P A हो गया छः बटा ग्यारह, पी बी हो गया पाँच बटा ग्यारह, और पी ए इंटरसेक्शन बी तो आपको निकालना ही है, यानी ये हो गया सेवन अपॉन इलेवन, आई छः पाँच ग्यारह बटा ग्यारह यानी one minus probability of A intersection B, इधर ले आते हैं तो probability of A intersection B is equals to ये हो जाएगा one minus seven upon eleven यानी फोर अपॉन इलेवन। तो आपसे आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा भाई, ये ऑप्शन ए था। एक मेरे निजी व्हाट्सएप पर लिखे थे कि सर एक वीडियो में चार पांच सवाल ही बताइए, ज़्यादा देखते हैं तो ज़्यादा दिक्कत ये हो जाता है, चार को ज़्यादा अच्छा से समझ में आता है, चार ही पांच बताइए। नहीं, थोड़ा सा बढ़िया से आप जो है देखिए, पाँच दस प्रॉब्लम भी होता है, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा मन बना करके देखना है, आधा घंटा बैठ करके देखना है, लिखना है कॉपी में एक एक सवाल को, बढ़िया सा कॉपी तैयार हो जाएगा, रिवीजन भी हो जाएगा, ज़्यादा टाइम लगेगा भी नहीं। तो कुछ एक दो सवाल और देख लेते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन लिखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, ये पूछा आपको दो हज़ार तेईस में, इसी साल पूछा है, बस दो हज़ार तेईस में पूछा है, चौबीस में, चौबीस में तो एग्जाम ही होगा। If A and B are independent events and P A बराबर zero point three, P B बराबर zero point four, then P A intersection B बराबर क्या? बड़ी आसान सवाल है, फॉर्मूला बस, बस याद रखिए कि अगर ए और बी इंडिपेंडेंट इवेंट्स हो, तो probability of A intersection B बराबर क्या होगा? Probability of A intersection B बराबर होगा probability of A into probability of B. ये ध्यान देना है। पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर होगा P A into P B. अभी सवाल के बाद इंडिपेंडेंट इवेंट का थोड़ा सा हम कंसेप्ट भी दे देंगे। तो कुछ नहीं सवाल था, बहुत आसान, फॉर्मूला याद है तो पी ए दिया हुआ zero point three, P B दिया हुआ जीरो पॉइंट फोर, यानी zero point one two, answer हो गया आपका ए जीरो पॉइंट वन टू। तो ध्यान दीजिएगा, इंडिपेंडेंट इवेंट में आपको इम्पोर्टेंट फार्मूला के तौर पर जो ध्यान देना है उसको जरा देख लीजिएगा ढंग से। इंडिपेंडेंट इवेंट, इसको थोड़ा सा हम बता देते हैं लेक्चर। इंडिपेंडेंट इवेंट, पहला बात है कि अगर ए और बी इंडिपेंडेंट इवेंट है, if A and B are independent event, if A and B are independent events, then probability of A upon B बराबर होगा प्रोबेबिलिटी ऑफ ए और probability of B upon A, probability of B upon A बराबर होगा प्रोबेबिलिटी ऑफ बी। यानी पी ए बटा बी का मतलब हुआ ए की प्रोबेबिलिटी जब बी हो चुका हो, तो ए की प्रोबेबिलिटी उतना ही है अकेले में जितना बी के हो जाने के बाद है। तो ए और बी को कहेंगे इंडिपेंडेंट इवेंट। ए और बी कहलाएगा इंडिपेंडेंट इवेंट यदि बी के होने या ना होने से ए के प्रोबेबिलिटी पर कोई फर्क ना पड़े। ये पहला फॉर्मूला हुआ। दूसरा फॉर्मूला देखिए, इसी से आ जाएगा। अभी देखिए पी ए बटा बी बराबर आपने क्या देखा, पी ए, और पी ए बटा बी का फॉर्मूला क्या होता है, probability of A intersection B upon probability of B बराबर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए। तो probability of A intersection B बराबर होगा प्रोबेबिलिटी ऑफ ए गुना प्रोबेबिलिटी ऑफ बी। तो ये दूसरा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जिस पर अभी सवाल था कि अगर ए और बी इंडिपेंडेंट इवेंट है तो पी ए इंटरसेक्शन बी बराबर होगा P A into P B. अब तीसरा देखिए, probability of A union B बराबर क्या हो जाएगा, कब? इंडिपेंडेंट इवेंट के लिए, ध्यान दीजिएगा। अगर इंडिपेंडेंट इवेंट ना रहे तो पी ए यूनियन बी का अपना सर्वहारी फॉर्मूला क्या? P A plus P B minus P A intersection B. यहाँ भी वही फॉर्मूला लगाएँगे, लेकिन उसको यूज करते हुए कोई अलग से फॉर्मूला आ जाएगा। पी ए यूनियन बी बराबर होता है P A plus P B minus probability of A intersection B. अब प्रोबेबिलिटी ऑफ ए को रहने दीजिए, probability of A plus probability of B. चूंकि ए और बी इंडिपेंडेंट इवेंट है तो probability of A intersection B के जगह पर क्या हो जाएगा, ए की प्रोबेबिलिटी और गुना बी की प्रोबेबिलिटी। अब जरा ध्यान दीजिए, इस ए की प्रोबेबिलिटी को आप लिख सकते हैं वन माइनस ए के नहीं होने की प्रोबेबिलिटी, और इन दोनों में बी की प्रोबेबिलिटी को आप कॉमन ले लीजिए तो बचेगा वन माइनस पी ए। अब और फर्दर एक्सपेंड कीजिए तो ये मिलेगा one minus P A dash plus P B गुना वन माइनस पी ए, यानी वन माइनस ए के होने की प्रोबेबिलिटी बराबर क्या हो जाएगा, ए के नहीं होने की प्रोबेबिलिटी यानी पी ए डैश। अब ये वन को रहने दीजिए और इन दोनों में पी ए डैश को कॉमन ले लीजिए तो यहाँ क्या बच जाएगा, वन माइनस तो कॉमन ले लिए तो माइनस माइनस प्लस, लेकिन यहाँ वाला साइन बदल जाएगा, ये हो जाएगा माइनस, और यहाँ क्या बचेगा पी बी, ये हो जाएगा one minus P A dash और वन माइनस पी बी का मतलब होगा पी बी डैश। ये एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला हो गया और सीबीएसई में इसको प्रूविंग भी पूछता है, तो ये सीबीएसई के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। कहेगा कि अगर ए और बी इंडिपेंडेंट इवेंट है तो साबित कीजिए कि पी ए यूनियन बी बराबर होगा one minus P A dash into P B dash. कहेगा साबित कीजिए, दो नंबर के सवाल में पूछ देगा कि if A and B are independent event then prove that P A union B बराबर one minus P A dash into P B dash. तो हम डिटेल बता दिए हैं। इंडिपेंडेंट इवेंट पर कुछ सवाल भी आप बना लीजिएगा, आपको मिल जाएगा। एनसीईआरटी बुक में जो है सवाल उसको आप बना लीजिए। इंडिपेंडेंट इवेंट का इतना फॉर्मूला से सब सवाल बन जाएगा। तो वीडियो देखने से यही फायदा है कि सब्जेक्टिव भी आप बना लेंगे। इसके बाद हम सब्जेक्टिव भी शुरू करेंगे। अभी एक दो टॉपिक और है जिसको ऑब्जेक्टिव के रूप में हम लोग देख लेते हैं, फिर उसको बनाएँगे। ज़्यादा से ज़्यादा हम देखते हैं आपका एग्जाम से पहले ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक आपको हम कवर कर दें।
कुछ सवाल और बढ़ाना पड़ेगा तो और बढ़ाएँगे, वीडियो के टाइम को बढ़ाएँगे, क्योंकि मेरे मोबाइल में स्पेस कम रहता है। तो देखिए 25 मिनट में रेड मार्क आ गया। चलिए वीडियो ख़त्म करना होगा। वीडियो को अंत अंत तक देखने के लिए आप सभी का पुनः आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। ये लगभग 490 प्लस वीडियो मेरा हो गया इस चैनल पर। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप हमको आगे बढ़ाइए, हम इससे पैसा कमाएँगे। बस लगे कि लोगों को कि आराम से कोई चैप्टर पढ़ा जा सकता है, सरल भाषा में, सहज भाषा में मैथ सीखा जा सकता है, बस हमारे लिए यही काफ़ी है। आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, खास कर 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 करके सुदूर ग्रामीण क्षेत्र के विद्यार्थियों को अच्छी तरीके से मैथ सीखने के लिए ये चैनल बहुत लाभप्रद हो सकता है। आप इनके बीच इसको शेयर कीजिए। आप सभी का पुनः आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। Good night.